दंद सुन्दरता दा ग्याना पर मात्माने मुनुखनू बहुत सोने स्रीर दी दात बक्षी है स्रीर दा हर अंग अपना अपना कम बखू भी करदा है सो साड़ा ये फर्ज बनदा है कि असी अपने स्रीर दी सफाई रखिये दादा जी तो अड़े दंद इस उमर विच भी मजबूत पए हान अते मैं हाले किनना छोटा हां फेर भी मेरे दंद दुख दे हान रिंकू ने कहा पुतर जी इस दे कसूरवार असी खुद हाँ पहला ता असी अपने दंदा दा त्यान नहीं रख दे फेर ज़द बिमारिया कार कार जान दिएने तां पाजदे याँ डाक्टरां को र दादा जी ने अपनी गल पूरी कीती कदे दान्द कडवांणे कदे रूट कनाल कदे सरज़री पता नहीं केडी केडी बिमारी लग जान दी ये दंदा नु रिंकू दादाजी दियां गल्ला सुनी जारे हासी दंदा विच दर्द, खून निकलना, मो विच्चों बदबू आउनी समेतो पहला दंदादा डिगना आद, आजकल आम समस्या माहन इस सब कुझदे नाल, दंदादी एक होर बिमारी परिशानी दा सबब बनी रहन दी है ओ है पाईरिया दादाजी, एक एहोजी बिमारी है? रिंकू ने पुछिया दादाजी ने कहा, इस नाल दंदादा उपरला हिस्सा पीला हो जान दा है ए बिमारी साड़े दंदादी सुन्दरता खत्म करके उनानू जड़ छडण लई मजबूर कर दिन दी है सानू नेम अते त्रेक दी दातन करनी चाहे दी है जाम फल दे पत्यानू चबाके उस दे रासनाल कुरली करनी चाहे दी है जिस नाल दंदा विच्चों खून अते बदबू आउनी बंध हो जान दी है नमक वाले पाणी नाल कुरलीया करनी चाहे दी है सरों दे तेल विच्च सेंदा नमक मिला के दंदा ते लगाउन नाल दान्द चमकन लाग जान दे है सब तो जरूरी गल दादाजी बोले ओकी दादाजी रिंकू ने आख्या सान्नू हमेशा कुछ भी खान तों बाद कुरली करनी लाजमी बनावनी चाहे दी है दो वेले बुर्ष भी करना चाहे दादाजी ने अपनी गल मुकाई रिंकू ने अज आपने दादाजी दियां गलानू लाडबान लेया अते आपने दंदादी हमेशा संबाल करन्दा दादाजी नाल वादा कीता ओक्खे शब्दां दे अर्थ मजबूत पक्के सुन्दर्ता खुबसूरती संबाल देखपाल सुमस्यामा मुश्कला मजबूत ताकतवर वादा वचन बद सबब वजा हमेशा हरवारी